नमस्कार आप देख रही है नेक्स्ट नाइन लाइफ एक और जहां तारक महता के उलटा चश्मा से जुड़े कई कलकार असुद कुमार मोधी के पर गंभीर आरोप लगा रहे हैं तो वहीं शो से जुड़े एक अभीनेता ने असुद कुमार मोधी की भर-भर करता आरीफ की हैं शो में बिट्टो का किरदार निभा चुके मुहमर सौध मनसूरी ने मेकर का फेवर किया एक्टर ने कहा कि एक बाल कलकार की रूप में कि मैंने निर्माताओ और टीम के साथ शूटिंग की और मुझ पर भरोसा करें ये मेरे करियर के सबसे आश्टर जनक का अनुभव में से एक था शो और शो का हर हिस्सा मेरे लिए परिवार की तरह था मैंने बिना किसी तनाओ के सेट पर काम किया सेट पर काम करने में बहुत उन्होंने कहा असथ सर मेरे लिए गुरू है। मैं सेट पर नया था और वैं हर हफ़ते आकर मेरा मुझसे काम को लेकर बात करतें और रिसाती जी मैं ये बताते हैं क्या हम केरदार और दर्शकों की फिए करद्रिया के लिहाज से सही काम कर रही है या早 या नहीं? एक्टर ने आगे कहा कि उन्होंने पूरी तरह से मेरी मदद की और वे एक अच्छे व्यक्ती है और मेरे लिए ये विश्वास करना काफी मुश्किल है कि लोग उन पर इस तरह के आरोप लगा रहे हैं मुझे याद है कि मैं एक पार्टी में गया था उनके साथ मुझे नहीं लगता कि वे कभी ऐसा कर सकते हैं मुझे नहीं पता कि ये आरोप किस मानसिक्ता के साथ लगाये जा रहे हैं बताते चले कि इस सीरियल में काम करते वक्त मुहम्मद सौद मनसूरी की उम्र महज 17 साल की थी वहीं कई गंभीर आरोप यहां जैनिफर मिस्टरी के साथ साथ प्रिया राजदा और मॉनिका भदोरिया ने भी लगाये हैं